कि बहुत लोगों को पसंद आ रहे हैं बहुत हार इटिंग है तो आपकी किरदार के बारे में थोड़ा सा बता है इसे किसरे का किरदार निखा रहे हैं और देखें ये फिल्म जो है ये कोर्ट रूम ट्रामा है मूलता है और कहीं न गहीं इस फिल्म के मादम से शेकर जी ने इस कहानी के मादम से जो चीज सामने रखने की कोशिश की है वो सिर्फ इतनी है कि हम और आप जब एक सिवल सोसाइटी में रहते हैं तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो उस सिवल सोसाइटी के निर्मान के लि ये उपयुक तो नहीं होती हैं. और हम और आप जब किसी एक कानून के जरीये संविधान के जरीये ہम अगर हमारे साथ कोई हन्याय होता है तो हम न्यायकी दिशा में बढ़ते हैं और कानून का निरमान ही इसलिए होता है कि हम और आप व्यवस्थित रहे आएं और हमारे जो देश की व्यवस्था है वो बरकरार रही आए तो मूलता है इस फिल्म के माद्दिम से कि और जो भारत का मिजाज है भारत का मिजाज है कि यहाँ पे जो दिखता है वह भी पूजनी है जो नहीं दिखता वह भी पूजनी है जो हमारे यहां से बाहर से लोग आते हैं उनको हम अतिती देवो भव याने जो हमारे महमान है गेस्ट हैं उनको हम सामाने मनुष्यों की श्रणी में नहीं उनको हम देवताओं की श्रणी में रखते हैं दूसरी चीज हमारे यहां इस्त भारत में ये माननेता है कि परमात्मा की श्रिष्ट तम कुर्टी कोई अगर है तो वो स्त्री है तो जब हम इन तमाम चीजों पर चल रहे होते हैं तो ये घटना करम जो इस फिल्म के माद्धन से प्रस्टुत किया जा रहा है वो ये किया जा रहा है कि जब कभी कोई बाहर से कोई स्त्री हमारे देश में आती है और उसके साथ इस कहानी में एक ऐसा जगन कृत्त हो जाता है जिसे आप रेप कहते हैं और जब रेप उसके साथ घटित हुआ जो की विदेशी लड़की है और हमारी भूमे में घटित हुआ और फिर उस रेप के लिए जिस तरह की जतोजहद और फिर वो जो मामला अदालत में जाता है तो पहली बात तो उस अदालत में उसका कोई पक्षकार नहीं होता लोग तयार नहीं होते क्योंकि पावर का फियर है या जो और उस कहानी के वादम से उस सिस्टम को बताने की कि वो कहां कहां हमें काम करना है किन किन पक्षों पर हमें ध्यान देना चाहिए ताकि हमारी जो माननेता है पूरे विश्व में कि भारत जो है वो संस्कृति का देश है भारत जो है वो संसकारों का देश है भारत जो ह हैं लेकिन जब विश्व गुरू की भूमी पर जब कहीं परमात्मा की भूमी पर क्योंकि पूरे विश्व में कहीं पे भी अगर आप देखेंगे तो इश्वर की जन्म इस्थली भारत को मानने राता है कि यहीं पर उन्हों अवतार लिये हैं अवतारों की जो अवधार ना है अन्य था कहीं पर मैसेंजर हैं तो कहीं पर सन है तो उन्होंने किसी भी भूमी ने यह उद्भोशना नहीं की कि मैं ही भ्रह्म हूँ तो फिर उस उस चीज़ को ध्यान में रखते हूं कि अगर विश्व गुरू की भूमी पर इस किसम का कोई जगने अपराद घटित हो जाता है तो निश्चित रूप से हम सब को उसके उपर विचार करना चाहिए तो इस फिल्म के मादन से जो चिकन करी लौ है जहां पर कानून ही ईश्व माने जाते हैं तो उस प्रकरिया के मादन से इस फिल्म के मादन से वो शेखर जी ने यही बात कहने का प्रयास किया है तो इसमें हमारा जो कारेक्टर है वो है सीता पती तरपाठी का शुकला का सीता पती शुकला एक ऐसा लौयर है जो अपने सिद्धानतों पर चलने वाला व्यक्ति है और सीतापती शुकला एक ऐसा व्यक्ति है जिसका इस चीज में विश्वास है कि सत्य की विजय होती है लेकिन जब वो प्रैक्टिस करता था और उसको लगा कि नहीं ये सिर्फ मेरी अपनी कल्पना है मानता है सत्य की विजय नहीं होती है तो उसने अपनी प्रैक है और ऐसा वास्तविक्ता में होता नहीं है! के सिर्फ और सिर्फ सत्य की ही विजय होगी! एक कहीं करेसर किर्दार है उस ची Caribbean की परेशान होकर ंपनी प्रैक्टिस छोड़ दिया और वह जालत के सामने ही पावभाजी की बेचने का काम करता है और उसकी अपनी जो पावभाजी की जो कॉलिटी है या जो उसने ब्लांड का नाम रखा है तो वो धाराओं के नाम पे रखे है कि वो 307 वाली पावभाजी या 302 वाली पावभाजी 376 वाली पाव भाई जी RTI वाली पाव भाई जी इस किसम के उसने अपने रखे हुँ और उसमें तो वो एक वैसा किरदार है लो फाइनली बाद में इस केस के पक्ष में खड़ा होता है जब कहीं कोई उस मुवक्किल को जो हमारी हिरोईन है फिल्म की नातालिया जो मिस पॉलेंड है उनको जब कहीं कोई व्यक्ति नहीं मिलता है जो उनका केस रख सके तब उसको वो कन्विंस करती है और वो एक बार वापस शुरू होता है और अदालत में जाके खड़ा होता है और पुर्जोर कोशिश करता है कि जो अपरादिये हैं उन्हें कानून के द्वारा दंड दिया जाएगा इसके लब आपने बहुत सही बात कहीं कि इस चक्ति की जीत होती है लेकिन जैसे मैं पीछे देखना हूँ जो आपने बताया कि हैश्टेग आता है जैसे हम कहते हैं आपने कहा कि कैंडल मार्श निकलते हैं तो ये तमाम जो चीजें हैं ये कही न कहीं सोसाइटी की जागरती के प्रमान हैं कि अल्टिमेटली लोग उस चीज को लेकर या इस किसम के अपरादों को लेकर या अन्यायों को लेकर बहुत जागरूप होगा हैं और जो एक आम नागरिक अपनी शक्ति भर जिस चीज से अपने आवाज पहुचाने का प्रयास कर सकता है ये वो तरीके हैं कि हैश्टेक के जरिए या केंडल मार्च के जरिए वो आवाजें पहुचाई जाती हैं और उन्ही के बरिणाम होते हैं कि फिर अदालतों में कोई ना कोई सीताफ़ती शुकला जैसे लोग खड़े होते हैं जरिए कही ना कही कोई बड़े महान जिस्टिस खड़े हो जाते हैं जो पता लगा कि किसी अपराद की सजा अगर प्रक्रिया के शोचू到了 ऑज गटित हुआ पता लगा कि किसी व्यक्ती ने किसी बच्ची के साथ जब वो 15 वर्ष की थी रेप किया और वो व्यक्ती उस समय 35 वर्ष का था लेकिन उसकी ट्राइल इतनी लंबी चल गई कि वो व्यक्ती जब सजा कम मिली उसको जब वो 60 वर्ष का हो गया तो एक हिसाब से आपने तो रिटायर्मेंट प्लान उसका तै कर दिया और बच्ची जो थी जो 15 वर्ष की थी वो 40 वर्ष की हो गई तो वो जो यंत्रना के कि जब आपके साथ कोई अन्याय घटित होता है और चुकि हम उस प्रक्रिया में जा रहे होते हैं और हमारा पूरा का और उसके चित्त को कहीं शांती नहीं प्रदान कर पाता है तो ये उस प्रक्रिया के ऊपर भी ये फिल्म कहीं न गहीं आपका और हमारा सब का ध्यान आकरशित करने का काम करती है सर आप से जानना चाहूंगा बहुत सारे रीप्स हुए हमारे देश में तो आपको कितनी कितना चैलेंजिंग था ये सब्जेक्स अपके सामने लाना और कितने प्रिपरेशन करने पड़ी इसको लेकर और स्टार कास्ट जैसे सर बहुत ही अच्छा किरदार ने पार और और जी मकरन जी है और बहुत सारे किल्दार है तो सर सबको एक साथ में लाना होगा सबसे पहले बता है सर क्या प्रिपरेशन से बुजरना पड़ा हो तो यह जब कानिल में लिख रहा था तो काफी रिसर्च किया मैंने के सिसों के बारे में ते सर ने बताय कि एक केस ऐसा भी थ हुआ और जो बलतकारी था तो तू क्या हुआ लेट तो इस जश्टी इस डिलेए इस जश्टी डिनाइट तो बहुत सारी चींजे मेरे जहन में चल रही ते जब में गानी लिख रहा था और कहानी पुरी हुई सर को मेंने सनॉपसल बेजा इनने काफी है अच्छा लगा इ कि कुछ ऐसा हिस्सा था जो आपको नहीं पता था सोसाइटी के बार में अगर आप ऐसा कुछ शेयर करना था एक अबिनेता के रूप में मेरी हमेशा से कोशिश रही है कि हमारी शुरुआत जो है वो दुश्मन जैसी फिल्म से हुई फिर हमें संघर्ष जैसे किरदार में फिर हमें राजवन जो बनी हुई थी जिसमें प्रोफसर अगनी होतरी या शबनम मौसी जैसे कारेक्टर हमें करने के लिए मिले या जो जेपी दित्ता साहब ने एक लूसी नाम के फिल्म मनाई तो उसमें योगंदर सिंग यादा जिन लोगों को मृतियो उप्रांत शर्मा के दिवनिया या हासिल का गौरी शंकर पांडे जो तिर्मान शुदूलिया साब की फिल्म ती या मुलक सिंबा सोन चिडिया मिलन टॉक इस तो एक व्यक्ति के रूप में अविनेता के रूप में और एक प्रोफेशनल के रूप में हमारी शुरू से पहले दिन से ज किसम के प्लेटवर्म के ऊपर आपको अगर पिर्दार करने मिलें तो वो दो किर्दार भले ही वो nosotros पहने हुए हूं जैसे मुलक का 100 all शानन और इसका सीतापती है भले ही वो काले कोट पहने हुए हूँ लेकिन दर्शुकों को वो दोनों की तस्वीर वो दोनों की ताकत वो दोनों का जहन दोनों की कारपणा ली और वो दो अलग-अलग गटी नजर आएं तो उस प्रक्रिया में हम एक अबनेता की रूप में हमेशा से जागरू करा है और यह कोशिश रही कि अपने आपको रिपीट ना करना पड़े और अलग-अलग किरदार करते रहने के मौके मिले तो जब यह चिकन करी लौ हमारे पास आई तो सबसे पहली बात यही थी कि यार यह एक ऐसा करदार है जो हमने अभी तक नहीं किया है और हमको इस करदार को और उसका जो सबसे बड़ा जो catch point जो मुझे लगा वो यही लगा कि एक दक्ष व्यक्ति एक skillful व्यक्ति एक principle वाला व्यक्ति अपनी उसी दक्षता को skillful होने के बाद भी अपने सिधानतों के बाद भी उसी चीज़ से बेजार आकर उसने उस चीज़ से किनारा कर लिया है और अब एक मन में व्याप्त आक्रोश के कारण और एक सहज प्रतिकार के कारण वो क्या चीज़ कर रहा है वो उसी मंदर के सामने जिसका वो पुजारी हुआ करता था या जिसका वो उपासक हुआ करता था वो एक रोध के तौर पर और या आकरोश के तौर पर वो वो काम कर रहा है जो काम वो नहीं करता था तो अपने आप में काफी रोचक किरदार है लेकिन साथ में उसके अंदर वह बात है तो आप कि कोशिश कर ले अल्टीमेटलि आपको आपकी दुनिया या आप की परिस्तेतिया सत्थ के पक्ष में खड़ा कर लिए स्यंक्ति और से रिष्य होता है कि बहुतती स्टाउग मेंसेज देनेे मांगे कुछ कहना चाहेंग ऑ Cum कुछ मैसेज देना चाहिए हमारे थू हमारी ओडियंस को क्या कहांगे सब्सक्राइब बहुत हार इटिंग है और यही है कि या कंटेंट अब यह चलता है लोग लोगों को समझ में आ गया है कि वाई कंटेंट इस दे किंग है ना तो कहानी अच्छी है कंटेंट इस गुट त ऐसी फिल्मों को मोड़ी से सपोर्ट मिलना चाहिए कि क्वालिटी यह है कि शेकर जी करते अच्छा है बोलने में भले ही उन्हें संकोश होता है तो यह कंटेंट इसलिए क्या होता है कि जब आपके पडोस में इतना अच्छा बोलने वाला वक्ता हो अपनी चुपी अपने अच्छी करने में विश्वास रखते हैं और कुछ लोग होते हैं जो जनको बोलने में विश्वास होता है तो हम यह मान के जलें तो फिल्म बहुत हार्ड इटिंग फिल्म बहुत इमांदारी से बनाई गई है और फिल्म में जितना करीब रहा जा सकता है aesthetically उतने करीब रह तो नौतारिक सर अल सेट, ट्रेंडिंग को अश्य है, आपके टॉप्टैंड में है, यो तर्टेंडिंग होती है, वो गुड्ट साइंट, एक ओनेस्ट फिल्म जे, कहीं नहीं है, आपका ओनेस्ट प्रयास जो लोगों के दौरा वेल रिस्टेंगें, प्रणाट के अजिए, पयाओ को अजिए, नहीं है, जो प्राषिण मैं आपका, अजिए आपका ओनेस्ट आपके, यह जो अगुड़ों के ढ़ा है, तो तो प्रॉटैंग है, अच्वाने नहीं है, जिए लिए जो साइब प्रॉटैंग है, लिए चुपत्तिक अग्ड़। किसना ही नीचे चुपाथे रखिया